Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, क्या आपको पता है कि बेसिक शिक्षा परिषद विभाग में भी ग्रेच्युटी मिलती है? विभाग दे रहा है ग्रेच्युटी, क्या आप लेना चाहेंगे? ग्रेच्युटी लेने के लिए करना होगा यह काम। कौन कहता है कि बेसिक शिक्षा परिषद में ग्रेच्युटी नहीं मिलती? दोस्तों, ग्रेच्युटी इसलिए नहीं मिलती क्योंकि बेसिक शिक्षा परिषद में जानकारी का अभाव है। दोस्तों, एक बार नौकरी मिल जाने के बाद बेसिक शिक्षा परिषद के अध्यापक, हमारे अध्यापक बंधु कुंभकर्णी नींद में सो जाते हैं। वो ये जानने की कोशिश नहीं करते हैं कि आखिर उनके अधिकार क्या हैं, उनके कर्तव्य क्या हैं और बेसिक शिक्षा नियमावली क्या है। तो दोस्तों, ऐसे में किसको सिर दर्द करता है कि आपको बुलाकर आपको ग्रेच्युटी देगा। बच्चों, जिस प्रकार एक छोटा बच्चा भूखा होता है तो दूध पाने के लिए चिल्लाता है, जब तक वो चिल्लाता नहीं माँ उसे दूध नहीं पिलाती। ठीक उसी प्रकार से हमारा यह विभाग कुंभकर्णी नींद में सोए रहता है। जब तक कोई बच्चा चिल्लाता नहीं तब तक उसे उसके अधिकार प्राप्त नहीं होते। तो दोस्तों, नियम है ग्रेच्युटी का और विभाग ग्रेच्युटी देता भी है। आपको ग्रेच्युटी इसलिए नहीं मिलती है क्योंकि आप उस नियम को जानना ही नहीं चाहते हैं और आप ग्रेच्युटी लेना ही नहीं चाहते हैं, तो विभाग आपको क्यों दे ग्रेच्युटी। तो आइए दोस्तों, हम आपको इस वीडियो में बताते हैं कि आपको ग्रेच्युटी किस तरह से मिल सकती है और उसके लिए आपको क्या करना होगा। दोस्तों, आपके सामने यह आदेश है, मैं इस आदेश को पढ़ूं इसके पहले मैं आपको कुछ जरूरी बातें बता देना चाहता हूं कि आपको ग्रेच्युटी कब मिलेगी और कैसे मिलेगी। आप इस बात को समझ लीजिए, फिर मैं आदेश को पढ़ता हूं। दोस्तों, अगर आप अध्यापक हैं तो निश्चित तौर पर आपकी रिटायरमेंट की जो एज है वो बासठ वर्ष है, लेकिन जो सरकारी कर्मचारी हैं, जिसे आप एम्प्लॉय कहते हैं, आप कर्मचारी नहीं हैं, आपकी श्रेणी अलग है, कर्मचारियों की रिटायरमेंट की जो उम्र है वो साठ वर्ष है। तो ग्रेच्युटी लेने के लिए आपको सर्विस मिल जाने के बाद आपको एक विकल्प पत्र भरना होता है कि मैं अपनी सर्विस के दो वर्ष पूर्व, अर्थात अगर कर्मचारी हैं तो अट्ठावन वर्ष की उम्र में आपको स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति का विकल्प चुनना होगा। अट्ठावन वर्ष की उम्र में जब आप स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति का विकल्प चुन लेंगे तो बीच में अगर आपकी डेथ हो जाती है तो आपको डेथ कम ग्रेच्युटी आपके परिवार को प्राप्त होगी। अट्ठावन वर्ष की उम्र में जब आप स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति ले लेंगे तो आपको ग्रेच्युटी भी मिलेंगी, बाकी सारी सुविधाएं भी आपको प्राप्त होंगी।
दूसरा शिक्षकों के लिए है कि आपकी रिटायरमेंट की उम्र बासठ साल है तो आपको जो है विकल्प पत्र भरना होगा कि मैं साठ साल की उम्र में स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति ले लूंगा। अगर आपने यह विकल्प भर दिया है और साठ साल के पहले किसी भी शिक्षक की डेथ हो जाती है तो उसे डेथ कम ग्रेच्युटी प्राप्त होगी, अर्थात उसका जो नॉमिनी होगा उसे पेंशन भी मिलेगी, पुरानी पेंशन मिलेगी और मृतक आश्रित की नौकरी मिलेगी, साथ में उसे ग्रेच्युटी भी प्राप्त होगी। अगर आप 60 वर्ष की उम्र पर पहुंच रहे हैं और आपको लगता है कि नहीं अभी मैं फिट हूं और दो साल और नौकरी कर सकता हूं, तो आप 60 वर्ष पूर्ण होने के जस्ट पहले ही आप अपने विकल्प को त्याग दीजिए। आपने जो विकल्प लिया है आप उस विकल्प को त्याग दीजिए कि मुझे ग्रेच्युटी नहीं चाहिए। तो ग्रेच्युटी नहीं चाहिए तो अगले दो वर्ष तक आप अपनी नौकरी को जारी रखिए बासठ वर्ष तक, ठीक है। फिर ऐसी कंडीशन में आपको ग्रेच्युटी प्राप्त नहीं होगी। लेकिन दोस्तों, तो ग्रेच्युटी का विकल्प भरने में आपका नुकसान ही क्या है? अगर आप ग्रेच्युटी का विकल्प भर देते हैं और आप जो है अगर 60 साल की उम्र के पहले, भगवान न करे किसी को ऐसा हो, लेकिन अगर कोई शिक्षक अगर इस दुनिया से चला गया तो उसके परिवार को ग्रेच्युटी का लाभ मिल जाएगा। और अगर आप 60 वर्ष पर स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति ले लेते हैं तो आपको भी ग्रेच्युटी मिल जाएगी। अगर आपको लगता है कि नहीं 60 वर्ष पूरा होने के बाद आपको ग्रेच्युटी नहीं चाहिए, दो साल और नौकरी चाहिए, तो आप ग्रेच्युटी का विकल्प खारिज कर सकते हैं और आगे दो साल आप नौकरी करके आप अपनी पूरी सेवा समाप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों यह नियम है हमारे विभाग में ग्रेच्युटी का, तो आप लोग जागरूक हो जाइए और जि-, जितना जल्दी संभव हो सके ग्रेच्युटी का विकल्प आप अपने विभाग में प्रेषित कीजिए। विभाग में कहाँ प्रेषित करेंगे, आप तरह तरह के सवाल करेंगे कि ग्रेच्युटी का फॉर्म क्या है, ग्रेच्युटी कहाँ हम अपना शामिल करें। तो दोस्तों सीधा सा है, कोई फॉर्म नहीं है, कोई प्रोफार्मा नहीं है। आपके पास पेन है, पेपर है, एक एप्लीकेशन लिखिए जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी महोदय के नाम, और आप अपने जिला कार्यालय में वही जो है अपना एप्लीकेशन जाकर के जमा कर दीजिए और उसकी एक प्रति रिसीविंग अपने लिए सुरक्षित रख लीजिए, ताकि भविष्य में जब भी जरूरत पड़े आप उसकी रिसीविंग दिखा सकें। आपको ग्रेच्युटी मिलेगी, मिलेगी, मिलेगी। तो आइए दोस्तों हम दिखाते हैं इस पत्र में क्या कहा गया है, यहां पर समझिए। वित्त एवं लेखाधिकारी बेसिक शिक्षा हमीरपुर, अपर सेवा में अपर निदेशक कोषागार एवं पेंशन चित्रकूट धाम मंडल बांदा। और ये पत्र है 22 देख पा रहे हैं यहाँ पर 22 जून 2020 का विषय श्री जगदीश शरण, सहायक अध्यापक प्राथमिक विद्यालय मंगरौट गोहांड हमीरपुर को स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति पर ग्रेच्युटी की देयता के संबंध में। महोदय, निवेदन है कि श्री जगदीश शरण परिषदीय प्राथमिक विद्यालय मंगरौट गोहांड हमीरपुर के सहायक अध्यापक पद से इकतीस तीन दो हज़ार अठारह को सेवानिवृत्त हुए थे। इनकी पेंशन आपके पत्रांक 540 दिनांक तीस तीस छः दो हज़ार अठारह द्वारा स्वीकृत हुई है, जिसका पीपीओ नंबर जीरो छब्बीस oblique zero four two oblique zero zero four zero eight five है। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी हमीरपुर के आदेश संख्या चार सौ बत्तीस पृष्ठ पत्रांक four nine zero four dash zero nine oblique दो हज़ार सत्रह अठारह दिनांक इक्कीस दो दो हज़ार अठारह द्वारा श्री जगदीश शरण द्वारा स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति के आवेदन पत्र दिनांक बीस एक दो हज़ार अठारह के क्रम में इकतीस तीन दो हज़ार अठारह से स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति की स्वीकृति प्रदान की गई है। इस आदेश में जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी हमीरपुर द्वारा शासनादेश संख्या ये दिनांक 10 जून 2002 में यह समाहित है कि स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति आदेश संतृप्त रहेगा। राजाज्ञा संख्या ये दिनांक 10 जून 2002 में यह व्यवस्था है कि उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषदीय शिक्षकों, शिक्षकेतर कर्मचारियों द्वारा सेवानिवृत्ति के एक वर्ष पूर्व, अर्थात जिस शैक्षिक सत्र में जिस जिस शैक्षिक सत्र में उनकी सेवानिवृत्ति होगी उसकी पहली जुलाई तक विकल्प परिवर्तन कर सकते हैं। दोस्तों, जो मैंने अभी आपको पहले बताया था, विकल्प चुनना और विकल्प परिवर्तन करना, अर्थात आपने 60 साल का जो है विकल्प आपने ले रखा है तो आपको उनसठ साल में ही जो है इस विकल्प को परिवर्तित करना होगा। यह व्यवस्था इस शासनादेश के जारी होने की तिथि से लागू की गई है। इस शिक्षक द्वारा ग्रेच्युटी विकल्प भी नहीं दिया गया है, केवल बीस एक दो हज़ार अठारह को स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति का आवेदन पत्र ही दिया गया है। इस सेवानिवृत्ति की प्रविष्टि सेवा पंजिका में की गई है। इनके सेवानिवृत्ति पर प्रस्तुत पेंशन पत्र जातों को मेरे पूर्वाधिकारी द्वारा आपकी सेवा में पेंशन स्वीकृत हेतु भाग पाँच सहित प्रेषित किए गए थे। इस आगणन प्रपत्र में भी ग्रेच्युटी का आगणन नहीं किया गया था, केवल पेंशन एवं अस्वीकृत भाग का ही आगणन किया गया था, जिसकी स्वीकृति आप द्वारा प्रदान की गई है। शिक्षक द्वारा निरंतर कार्यालय से तथा अधो अधो हस्ताक्षरी से ग्रेच्युटी स्वीकृत एवं भुगतान किए जाने हेतु बार बार आवेदन पत्र दिए जा रहे हैं। प्रकरण मार्गदर्शन दिए जाने हेतु आपकी सेवा में इस निवेदन के साथ संदर्भित किया जा रहा है कि उक्त स्थिति में क्या इस शिक्षक कोष सेवानिवृत्त ग्रेच्युटी देय है। कृपया शीघ्र ही जो है निर्देशन प्रदान करने का कष्ट करें ताकि तदनुसार कार्यवाही की जा सके। भवदीय दीपक वृंद, वित्त एवं लेखाधिकारी, बेसिक शिक्षा हमीरपुर। दोस्तों, यहाँ पर देखिए उसी चीज का यहाँ पर जिक्र किया जा रहा है जो मैंने आपसे शुरू में बात किया।
यानी इस शिक्षक ने विकल्प नहीं भरा था और स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति के बाद ग्रेच्युटी की मांग कर रहा है, तो इसलिए यह जो है वित्त एवं लेखाधिकारी महोदय ने बीएसए साहब को यह पत्र भेजा है कि ऐसी स्थिति में क्या किया जाए। यानी अगर आप समझदार हैं दोस्तों तो आप यह बात समझ सकते हैं कि आपको जो है विकल्प पत्र भर देना चाहिए। अगर आपने विकल्प पत्र भर दिया है तो आपको ग्रेच्युटी लेने से कोई मना नहीं कर सकता। कोर्ट में भी कई बार यह मामला गया है, कोर्ट ने भी यही आदेशित किया है कि आप जो है स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति का या डेथ कम ग्रेच्युटी का विकल्प जरूर भरें। तो आप कल ही एक एप्लीकेशन लिखिए बीएसए महोदय के नाम और उसमें इस बात का जिक्र कीजिए कि सर मैं 60 वर्ष की उम्र में स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति का विकल्प चुनता हूं और मुझे डेथ कम ग्रेच्युटी प्रदान की जाए। दोस्तों, अगर आप 60 वर्ष जब पहुंचने वाले होंगे, उनसठ वर्ष के हो जाएंगे, आपको लगता है कि अब ग्रेच्युटी हमें नहीं चाहिए, तो फिर आप विकल्प दे दीजिएगा कि मैं स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति का विकल्प से त्याग देता हूं, त्याग पत्र देता हूं, मुझे जो है स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति नहीं चाहिए, मैं परमानेंट रिटायरमेंट चाहता हूं। तो उस कंडीशन में फिर आपको ग्रेच्युटी नहीं मिलेगी। लेकिन उसके पहले अगर कुछ ऐसा हो गया तो कम से कम आपके परिवार को ग्रेच्युटी प्राप्त हो जाएगी। और अगर आपको लगता है कि हाँ 59 के होने के बाद आपको लगता है कि नहीं मुझे स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति चाहिए, तो आप उस समय अपनी ग्रेच्युटी प्राप्त कर सकते हैं। और ग्रेच्युटी की अधिकतम सीमा 20 लाख रुपए है, आप सभी यह जानते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि मेरा यह समाचार आपके काम आएगा और आपको जागरूक करने में मदद करेगा। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।